केसी वेनू गोपाल जी एचके पाटिल जी नाना पटोले जी बाला साहिब धोराट जी भुपेश भगेल जी अशोक चोहान जी पृत्वीराज जोहान जी दिग्विजय सिंग जी जेराम रमेश जी मुकुल वासनेक जी अविनाश पांडे जी रजनी पाटिल जी स्टेज पे कॉंग्रेस पाटी के वरिश नेता हमारे प्यारे कारे करता बाईयों और बहनों आप सब का यहां बहुत बहुत स्वागत आप दूर दूर से आए मेरी बात सुनने आए इसके लिए आप सब को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद संत्गजानन महराज जी की जै तक्रीबन कुमारी से शुरू हुई समुद्दर के किराने किनारे यात्रा की शुरुआत हुई हर रोज पच्चिस किलोमेटर ये यात्रा चलती है टमिलनाडू केरला करनाटक तलेंगाना, आंधरा और अम महराश्ट्रा विपक्ष के लोगों ने सवाल पूछा था यात्रा की क्या जरूरत क्या फाइदा है इस यात्रा का देश में देश के कोने कोने में आज बीजेपी ने नफरत और हिंसा फैला दी डर फैला दिया है जहां भी आप देखें आपको डर नफरत और हिंसा देखेगी इस डर के खिलाव नफरत और हिंसा के खिलाव हमने ये यात्रा शुरू की है और यात्रा का लक्ष आपको कुछ बताने का नई है आपको कुछ समझाने का नहीं है अपनी मन की बात रखने का नहीं है यात्रा का लक्ष आपकी आवाज को सुनने का है आपके दर्द को समझने का है मैं सोचता हूँ कि डर से, नफरत से, हिंसा से बटवारा होता है प्यार से, जनता की आवाज को सुनने से, जनता से गले लगने से लोग जुडते है नफरत से इस देश को कभी फाइदा नहीं होगा मैंने डर की बात बोली डर कहां, डर किस बात का विपक्ष के लोग पूचेंगे डर किसका, कौन डरा हुआ है अगर वो इन सडकों पे चलते पाँच मिनट में उनको बात समझ आ जाती बाई और बेनों इस प्रदेश में पिछले छे महीनों में कितने किसानों ने आतम हत्या की है क्यों की है किस कारण की किसी भी किसान से बात करो आपको कहेगा हमें सही रेट नहीं मिलता तंग आ गया हुमें इन शब्दों को सुनकर पहली बात बोलते है मैं पूछता हूँ कैसे हो कहते है सही रेट नहीं मिलता दूसरा सवाल पूछता हूँ क्या हो रहा है कहते है हमने बीमा का पैसा भरा आंधी आई एक रुपया नहीं मिला और फिर सवाल पूछते है राहुल जी एक बात बताईए हमें समझ नहीं आती बात किसान आतम हत्या करता है क्यों करता है पचास हजार रुपय का कर्ज होता है लाख रुपय का कर्ज होता है और लाइन लग जाती है हजारों किसान आतम हत्या करते हैं पचास हजार रुपय का कर्ज होता है एक लाख रुपय का कर्ज होता है कितने किसानों ने मुझसे पूचा इसे ही नहीं पहला है पहले भी विधर्ब में किसानों को मुश्किल हुई थी उस समय दिल्ली में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी हमने विधर्ब के किसानों की आवाज सुनी और एक दम विधर्ब को पैकेज दिया डर कैसे मिठता है डर सुनने से मिठता है डर गले मिलने से मिठता है मैं आपको बता रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ आज बता रहा हूँ स्टेज से अगर महराश्टरा के चीफ मिनिस्टर अगर हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री दिल खोल कर प्यार से महराश्टरा के किसान की आवाज सुन ले यहाँ पे कोई आतम हत्या नहीं करेगा क्योंकि अगर उन्होंने दिल खोल कर आवाज सुनी तो जो किसान सहरा है जो उसके दिल में दर्द है उसे वो समझ जाएंगे और अगर उसे समझ जाएंगे तो कुछ ना कुछ मदद वो किसान की कर देंगे इन सडकों पे सिर्फ किसान नहीं मिलते युवा भी मिलते हैं हजारों युवा उसे मैंने बात की कोई एंजिनियर बनना चाहता है कोई लॉयर बनना चाहता है कोई आर्मी में जाना चाहता है कोई पब्लिक सेक्टर में काम करना चाहता है हर युवा के माता ने पिता ने खून पसीने के पैसे डाले हैं युनिवर्सिटी भेजते हैं बच्चों को कॉलेज भेजते हैं फ्री में नहीं आता महराश्रा में ये मुफ्त में नहीं मिलती शिक्षा लाकों रुपे देते हैं और फिर इन सडकों पे क्या सुनने को मिलता है क्या पढ़े एंजिनियरिंग कौन सी मेकैनिकल क्या कर रहे हो कौन सी कंपनी में काम कर रहे हो मू नीचे करते हैं कहते हैं मजदूरी कर रहा हूँ उबर के गाड़ी चला रहा हूँ क्या हम ऐसा हिंदुस्चान चाहते हैं कि माता पिता लाकों रुपे डालें बच्चों के शिक्षा में डालें सारा का सारा पैसा उनके जेब में से निकल कर बड़े बड़े उद्योग पत्यों के हाथ में चला जाए और उनका सपना कभी पूरा ना हो ऐसा हिंदुस्चान हमें नहीं चाहिए ये किसी और का हिंदुस्चान है ये हमें नहीं चाहिए दो-תिन उद्योग पती देश का पुरा का पुरा धन उठा के ले जाए और हमारे युवा अपना सपना कभी ना पूरा कर पाई ऐसा नहीं चाहिए हम हिंदुस्तान और सिर्फ हम होने नहीं देंगे छोड़ो ऐसा हिंदुस्तान हम होने नहीं देंगे तो किसानों के दिल में डर यवाओं के दिल में डर उनके माता, पिता के दिल में डर और फिर उस डर को BJP नफरत में बदलती है बाटने का काम करती है भाई को भाई से लडाती है आप सब के परिवार है आप सब के भाई हैं माता पिता है परिवार में नफरत होती है तो परिवार का फाइदा होता है या नुक्सान कोई है यहाँ पे जिसके परिवार में नफरत से फाइदा हुआ है कोई भाई है यहाँ पे जिसको अपने भाई से लड़ने से फाइदा हुआ कोई है यहाँ पे बेटा जिसको अपने पिता से लड़ाई करने से फाइदा हुआ कोई है नहीं हो सकता तो अगर परिवार को फाइदा नहीं होता तो देश को कैसे फाइदा हो जाएगा देश भी तो एक परिवार है लाकों परिवानों से देश बनता है तो हिंसा से नफरत से देश को फाइदा नहीं हो सकता और आज यह आपकी धरती है महापुर्शों की धरती है शात्रपती शिवा जी महाराज जी जोति भापुले जी शाहु महाराज जी डॉक्टर बाबा साहिब अंबेटकर जी सावित्री भाई भुले जी भोलकर जी संद गाडगे महाराज जी दन्यश्वर महाराज जी शिर्दी साहिब बाबा जी लिस्ट है इन में से किसी ने ये कहा था कि नफरत और हिंसा फैलाओ किसी ने कहा किसी ने नहीं कहा सबने प्यार की बात की सबने लोगों को जोडने की बात की और वो ही ये यात्रा कर रही है हम जोडने का काम कर रहे हैं वो तोड़ने का काम करते हैं वो नफरत फलाते हैं हम जोड़ने का काम करते हैं आज यात्रा में मैं बैठा था यात्रा के बीच में हम चाहे पीते हैं में चाहे पी रहा था और उधर से एक व्यक्ति आये आर्मी में हुआ करते थे मैंने उनको देखा पहले बात समझ नहीं आई मैंने का यह क्या है और फिर जब वो पास आये मैंने देखा उनकी टांगे नहीं थे एक हाथ नहीं थे मुझे उन्हें ने बताया कि जब उनको चोट लगी उनकी टांगे काट दी गए तो तीन महीने के लिए हस्पताल में उन्होंने अपनी बीबी को बताया नहीं कि उनके पैर कट गए महीनों वो हस्पताल में रहे दोनों पैर कट गए एक हाथ तुड़ गया इंटेस्टाइंज बाहरा गई थी चाती खुल गई थी और मेरे साथ बैठे मुश्कुर आ रहे थे तो मैंने उनसे पूछा बताईए आपको इतनी बड़ी चोट लगी आपके खिलाफ इतनी हिंसा हुई आपको नफरत नहीं आती क्या आपके दिल में नफरत है क्या मुश्कुर आके कहते हैं मुझे किसी से नफरत नहीं है और अगला शब्द कहते हैं मैंने पूछा क्यूं कहते हैं मेरी डिल में डर नहीं है मैंने डरता जिस दिन सुनो जिस दिन मेरे पैर कट गए उस दिन मैंने सोचा नई जिन्दगी है इसको मैं जियूँगा हिम्बच से जियूँगा बाईयों और बेनों जिसने भी अपनी जिन्दगी में हिंसा सही है जिसने भी अंसा सही है जिसको भी सची चोट लगी है उसके दिल में डर नहीं होता है और उसके दिल में नफरत नहीं होती है यह सब लोग जो नफरत की बात करते हैं इनको कभी चोट नहीं लगी है इनके किलाब किसी ने हिंसा नहीं किया है इसलिए ये बात करते हैं जो दिन भर देश को अपना कुन पसीना देता है चाहिए वो किसान हो चाहिए वो मज़दूर हो युवा हो, उसके दिल में नफरत नहीं हो सकती है सवाल नहीं उठता आज हम यहां आए शिवा जी महराज जी जुन्होंने पूरी दुनिया को रास्ता दिखा है उनकी जमीन है मा के बिना जो मा होती है वो बेटे को रास्ता दिखाती है शिवा जी महराज जी को शिवा जी महराज किसने बनाया वो कैसे बने शिवा जी महराज और वो शिवा जी महराज थे क्या हाँ वो एक व्यक्ति थे जरूर मगर वो सिर्फ एक व्यक्ति नहीं थे उनमें और हम सब में क्या फरक था फरक ये था कि वो महराश्टरा की आवाज थे पूरी की पूरी जो आपके दिल में जो भावना थी वो शिवाजी महराज के अंदर थी और उनको रास्ता दिखाने का काम किस ने किया उनकी माता जी ने किया राश्ट माता जी जाओ जी ने किया तो आज हम उनकी भी याद करते हैं जो शिवाजी महराज जी ने कहा और आपके सब महारपुर्शों ने कहा वही काम ये यात्रा करने की कोशिश कर रही है और आप इस बात को बहुत अच्छी तरह समझते हो क्योंकि आपने इस यात्रा को अपने पूरी के पूरी शक्ति दे दी पूरा प्यार आपने दिया आसान काम नहीं है 3500 किलोमेटर चलना असान काम नहीं है मगर आपने असान बना दिया आप देखिए नेताओं के चेहरे देखिए ठकान नहीं है किसी में मेरा चेहरा देखिए कोई ठकान नहीं है ये आपका काम है आपने हमें प्यार दिया आपने हमारी मदद की और आपने के किसानों ने, युवाओं ने, माताओं ने, आपने हमें बहुत कुछ सिखाया है, और इसके लिए मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करता हूँ, मैं ये अपनी पूरी जिंदगी नहीं भूलूँगा, कि महराश्टा की जनता ने, मुझे इतना प्यार दिया, इतनी शक्ति दी, और इतना ग्यान दिया, आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिन